Hello everyone, IITian trader family में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं 30 अप्रैल के लिए बेस्ट 5 Intraday Trading के Stocks के लिस्ट, जिनके अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आपको एंट्री कहां पे करनी है, टारगेट क्या लगा के रखना है और स्टॉप लॉस क्या बनता है। मैं सेबी रजिस्टर्ड एडवाइजर नहीं हूं, तो आपको खुद से रिसर्च करनी है और फिर ही आपको किसी प्रकार का ट्रेड है वो प्लान करना है। अब चलते हैं और आगे बढ़ते हैं, लेकिन अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लो। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसको भी आप जाकर के ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि वहां पे आपको सभी प्रकार की अपडेट भी मिलती है। साथ में आप हमसे अपने ट्रेड के बारे में डिस्कस कर सकते हो, कोई सवाल है तो वो भी आप हमसे पूछ सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हो, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब चलते हैं जो यहाँ पे Intraday के Stocks हैं उनकी लिस्ट के ऊपर। तो जो सबसे पहले नंबर का स्टॉक हमने चुना है वो है जोमेटो। अब जोमेटो के अंदर आप देखोगे तो यहाँ पे ये इस प्रकार का इसने फॉर्मेशन किया है, ये यहाँ पे हेड एंड शोल्डर पैटर्न है, इसका ब्रेकडाउन नहीं हुआ है, ये अपसाइड में निकल रहा है। तो यहाँ पे ये हेड एंड शोल्डर तो बना है, लेकिन यहाँ पे आप देखोगे तो हो सकता है कि ये जो यहाँ पे ब्रेकआउट दिया था उसका बाद में रिटेस्टिंग हो और ये एक चैनल का फॉर्मेशन किया है। तो ये अपसाइड के अंदर ये वाला जो रेजिस्टेंस एरिया है इसकी तरफ जा सकता है। वैसे भी इसके ब्लिंकिट का जो यहाँ पे आप देखोगे, ब्लिंकिट की जो वैल्यूएशन है वो जोमेटो से भी बहुत तेजी से इंक्रीज हो रही है, तो ये बहुत अच्छा इनका यहाँ पे बिजनेस एक्विजिशन माना जाएगा। तो यहाँ पे अगर ये जोमेटो one forty, sorry, one ninety four point five के ऊपर निकलता है तो आपको Intraday में यहाँ पे बाइंग करनी चाहिए। One ninety nine and one ninety, sorry, one ninety seven five, one ninety seven और वन नाइनटी नाइन ये दो टारगेट होंगे। और जो स्टॉप लॉस है इसके अंदर 193.5 का आपको लगा के रखना है। तो ये हमारा फर्स्ट नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में जो यहाँ पे हमारा सेकंड नंबर का स्टॉक है वो है auro pharma, औरबिंदो फार्मा। इसके अंदर भी आप देखोगे तो यहाँ पे भी बहुत ही अच्छा ये वाला जो चार्ट पैटर्न है ये फॉर्मेशन हो रखा है और इसके अंदर मार्केट है वो आप देखोगे कि काफी अच्छे तरीके से फॉलो कर रहा है। ये वाले जो स्विंग्स हैं इनको निकाल चुका है, तो अपर साइड की जो ट्रेंड लाइन है उसकी तरफ, और सबसे पहले ये वाले जो स्विंग के टारगेट हैं वो हमारे आने वाले हैं। तो इसके अंदर आपको 1157 के ऊपर निकलता हुआ दिखे तो आपको एंट्री करनी चाहिए और जो टारगेट है 1167 एंड 1177 के दो टारगेट रखने हैं और 1147 का यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस बनता है। तो ये हमारा सेकंड नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में जो थर्ड नंबर का स्टॉक है वो है जीएसएफसी। इस स्टॉक को मैंने पहले भी आपको दिया है, लेकिन इसके अंदर यहाँ पे अभी तेजी है वो नहीं बन पाई है। ये वाले जो स्विंग है इन स्विंग्स के पास में मार्केट है वो आकर के थोड़ा सा कंसोलिडेशन दे रहा है, लेकिन इसके अंदर तेजी बनती है तो बहुत अच्छी तेजी बनेगी, क्योंकि यहाँ पे आप देखोगे inverted head and shoulder pattern है उसका ब्रेकआउट हो चुका है। तो जैसे ही निकलेगा तो बहुत अच्छी तेजी आपको देखने को मिलेगी। तो के लेवल के ऊपर निकलता है तो आपको बाइंग करनी चाहिए। 255 पहला टारगेट, 257 सेकंड टारगेट और स्टॉप लॉस यहाँ पे 249.5 का बनता है। तो ये हमारा थर्ड नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में जो यहाँ पे फोर्थ नंबर का स्टॉक है वो है बीएलएस इंटरनेशनल, ठीक है। अब B S, B L, B L S international के अंदर आप देखोगे तो यहाँ पे इस वाले चार्ट पैटर्न को ये फॉलो कर रहा है और यहाँ पे ये वाली जो ट्रेंड लाइन है, ठीक है, इस ट्रेंड लाइन का यहाँ पे आप देखोगे तो यह ब्रेकआउट दिया है। अब इस ब्रेकआउट के अंदर आप देखोगे तो यहाँ पे पुल बैक लेकर के ब्रेकआउट दिया है। आज काफी अच्छी तेजी आपको देखने को मिली है। तो इसके अंदर अगर ये ऊपर के अंदर 352.5 का लेवल निकलता है तो आपको बाइंग करनी चाहिए। 356 पहला टारगेट, 359 ये सेकंड टारगेट बनता है और स्टॉप लॉस 348 का आपको लगा के रखना है। तो ये हमारा यहाँ पे फोर्थ नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में जो यहाँ पे लास्ट नंबर का स्टॉक है वो है प्राज इंडस्ट्री, ठीक है। प्राज इंडस्ट्री के अंदर भी आप देखोगे तो यहाँ पे भी आप देखोगे तो इसके अंदर भी ये वाला जो यहाँ पे ट्रेंड लाइन है इसका रेजिस्टेंस ये लेता है और डाउन साइड के अंदर आप देखोगे तो यहाँ पे इसने काफी अच्छा ये यहाँ पे राउंडिंग टाइप से बनाया है। मैं थोड़ा सा इसको क्या करता हूँ, कंप्रेस करता हूँ। अब आप देखोगे तो यहाँ पे आप देखोगे कि ये यहाँ से इसने करेक्शन शुरू की थी और ये यहाँ से आप देखोगे थोड़ी सी बड़ी करेक्शन हुई है, डीप करेक्शन हुई है और ये वाली ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लेकर के ऊपर निकला है। तो यहाँ पे इसने क्या किया है, जो ट्रेंड था डाउन साइड का उसको अपर साइड में निकालना शुरू किया है, ठीक है। यहाँ पे जो लो क्रिएट किया है इस लो को यहाँ पे इसने नीचे ब्रेकडाउन नहीं दिया है, ये स्विंग है, इसको पहली बार ऊपर निकाला है। अब सेकंड टाइम ये वाले जो स्विंग्स हैं इनको ऊपर निकालने की तैयारी कर चुका है। तो जैसे ही ये इसके ऊपर सस्टेन करेगा तो तेजी से अपसाइड बनेगी, बनेगी इसके अंदर। तो 550 के ऊपर निकलता है तो आपको एंट्री करनी चाहिए। 555 का पहला टारगेट, 562 का दूसरा टारगेट और 545 का यहाँ पे स्टॉप लॉस बनता है। तो ये यहाँ पे मैंने जो सभी यहाँ पे जो Intraday के Stocks हैं वो मैंने आपको बताए हैं और साथ में मैं अब आपको थोड़ा सा जो न्यूज सेक्शन का वीडियो है वो इसे मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इरेडा जो कंपनी है, ठीक है, इरेडा I R E D E, ठीक है, उसको यहाँ पे महारत्न कंपनी का जो यहाँ पे एक पदक है एक तरीके से या दर्जा है वो मिल चुका है। तो वो उसके लिए बहुत अच्छी न्यूज हो गई, उसके वजह से वो 13% ऊपर चली थी। और साथ में आप देखोगे जो सेकंड न्यूज है, ये पहली न्यूज हो गई इरेडा की, ठीक है, इरेडा की पहली न्यूज हो गई। दूसरी जो न्यूज है वो है बीएसई लिमिटेड को लेकर के। अब बीएसई को यहाँ पे क्यों गिरा है, क्योंकि बीएसई को यहाँ पे जो सेबी है उसने यहाँ पे एक नोटिस जारी किया है और सेबी ने नोटिस जारी किया है कि इसके जो बीएसई के ऑप्शंस के अंदर जो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, option trading होती है, तो यहाँ पे बीएसई यहाँ पे प्रीमियम के ऊपर जो यहाँ पे कैलकुलेशन करके सेबी को जो यहाँ पे चार्जेज है वो देता था। तो सेबी ने कहा है कि प्रीमियम के ऊपर ही कैलकुलेशन नहीं करनी है, टोटल जो नोशनल वैल्यू है यानी कि जो भी कॉन्ट्रैक्ट की टोटल साइज है उसके ऊपर कैलकुलेट करके हमें पेमेंट दो। तो ये चीज यहाँ पे कही है। तो इस वजह से यहाँ पे बीएसई के ऊपर 125 करोड़ का यहाँ पे क्या लगा है, डेंट लगा है। और इसी वजह से आप देखोगे ये यहाँ पे एनएसई है वो यहाँ पे इसी तरीके से नोशनल वैल्यू के ऊपर ही कैलकुलेट करके देता है, तो बीएसई के ऊपर ये यहाँ पे लागू होता है, तो बीएसई को 125 करोड़ रुपए अभी और देने पड़ेंगे और साथ में आगे वाले टाइम के अंदर भी ऐसा ही देना पड़ेगा। हालांकि ये बीएसई इसका यहाँ पे एक रास्ता निकाल सकता है। बीएसई के जो ट्रांजैक्शन चार्जेस हैं, ठीक है, ये यहाँ पे एनएसई की तुलना में क्या है, कम है। तो अगर यहाँ पे बीएसई है वो ट्रांजैक्शन चार्जेस को, कुछ चार्जेज हैं उनको इंक्रीज कर देता है, एनएसई के बराबर भी लेके आ जाता है, तो फिर ये यहाँ पे जो अभी बीएसई के ऊपर जो ईपीएस का यहाँ पे ऑलमोस्ट 15 से 17% का यहाँ पे, और ये जो टोटल एफवाई 25 के ऊपर जो यहाँ पे प्रॉफिट है उसके ऊपर ऑलमोस्ट 21% का इंपैक्ट पड़ेगा इस यहाँ पे नोटिफिकेशन से, वो यहाँ पे ऑलमोस्ट 5 से 6% का ही रह जाएगा। तो ये चीज देखनी होगी कि अब ये क्या करता है। हालांकि ये बीएसई अभी सेट के अंदर ये यहाँ पे जाने वाले हैं, तो देखना होगा कि क्या होता है। तो ये एक न्यूज हो गई, तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है। अल्ट्राटेक के रिजल्ट्स हैं वो काफी अच्छे हैं, तो ये चीज आपको ध्यान रखना। और साथ में जो यहाँ पे स्मॉल फाइनेंस बैंक्स हैं उनको आरबीआई की गाइडलाइन आई है कि वो यूनिवर्सल बैंक बन सकते हैं अगर वो अच्छा प्रदर्शन करते हैं, अच्छी यहाँ पे रिजल्ट्स लेके आते हैं और उनके ऊपर कोई भी इलीगल या फिर कोई भी लिटिगेशन ऐसा नहीं रहता है जो यहाँ पे कोटक बैंक के अंदर अभी हुआ है कि क्रेडिट कार्ड को लेकर के आरबीआई ने कुछ गाइडलाइन जारी की है, ऐसा चीजें नहीं हो तो वो यहाँ पे आरबीआई के अंडर में यूनिवर्सल बैंक करने की एप्लीकेशन दायर कर सकते हैं। और यूनिवर्सल बैंक अगर स्मॉल फाइनेंस बैंक वाला जो है, स्मॉल फाइनेंस बैंक है वो यूनिवर्सल बैंक बनता है, उसके लिए बहुत बेनिफिट होते हैं। तो ये चीज जितने भी यहाँ पे लगभग 12 से 13 स्मॉल फाइनेंस बैंक है उनके लिए पॉजिटिव हो गई। तो ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी हैं। आशा करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डीमैट अकाउंट आपके पास नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.